अस्सलाम वालेकुम। आज आपके साथ मैं शेयर करूंगी आलू और सूजी की बहुत ही नरम और फूली हुई पूरी। तो किस तरह ये सॉफ्ट पूरियाँ बनती हैं, ये इतनी मज़े की होती हैं कि नाश्ते के टाइम पे आप ये बनाएंगे तो बच्चे और बड़े सबको ही बहुत पसंद आएंगी। तो ये देखें ये कितनी सॉफ्ट बनी हुई हैं। तो मैं आपको बताऊंगी ये सारी टिप्स कि किस तरह आप मज़ेदार सी पूरियाँ बना सकते हैं। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सूजी ली है मैंने आधा कप और पानी है एक कप। तो ये देखें आधा कप सूजी और एक कप गर्म पानी, ठंडा पानी नहीं लेना, गर्म पानी में ये सूजी डाल के हम भिगो देंगे पंद्रह मिनट के लिए और इसे कवर करके एक साइड पे रख देंगे। इससे क्या होगा कि सूजी जो है वो फूल जाएगी और जितना भी आपको पानी नज़र आ रहा है ये सारा ही सोख कर लेगी। तो इसे मैं पंद्रह मिनट के लिए रख दूँगी। तो उसके बाद फिर मैं आपको बताती हूँ कि और हमने इसमें क्या करना है। तो पंद्रह मिनट हो गए हैं, तो अभी देखते हैं हम। तो ये देखिए जितना भी पानी था सारा सूजी ने सोख कर लिया है और सूजी जो है वो फूल गई है। अब हम इसमें डाल देंगे एक उबला हुआ आलू। तो एक छोटे साइज़ का आलू लिया था तो वो आधे कप के बराबर हो गया था। तो बस आप ये जहन में रखें कि आधा कप आलू उबला हुआ डालना है। एक से दो हरी मिर्चें ले लेनी है, बिल्कुल बारीक चॉप करके डाल देनी है। थोड़ा सा हरा धनिया डालना है और नमक डाल देना है और एक चम्मच डाल देनी है कुटी हुई लाल मिर्च और एक चम्मच इसमें डाल देंगे हम सफ़ेद ज़ीरा। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और उसके बाद फिर हम इसमें डालेंगे आटा। तो इसके लिए मैंने गंदम का आटा ले लिया, वही घर में जो हम यूज़ करते हैं रोटी बनाने के लिए। आप चाहें तो मैदा भी ले सकते हैं। तो पहले आधा कप आटा डाल के इसे मिक्स करेंगे और इसे हम डो बना लेंगे। इसे हमने जैसे आटा गूंदते हैं उस तरह से गूंदना है। तो इसके लिए एक कप आटा लगे या उससे थोड़ा कम लग जाए तो ये अब आपने देख लेना है। तो मैं इसमें थोड़ा सा और आटा डाल रही हूँ और इसके बाद फिर मैं इसकी डो बना लूँगी। इसी तरह आप थोड़ा थोड़ा आटा करके डाल दें या मैदा भी डाल सकते हैं। अगर आपको आटा नहीं डालना तो मैदा भी डाल सकते हैं। और उसके बाद इसकी सॉफ्ट डो बना लेनी है। तो डो जो है वो सॉफ्ट होनी चाहिए, हार्ड नहीं होनी चाहिए। अब मैं इसे गूंद लूँगी अच्छी तरह से और उसके बाद फिर मैं इसके ऊपर एक चम्मच ऑयल लगा दूँगी। ऑयल लगा के भी इसे मैं फिर मिक्स करूँगी और फिर इसे मैं मज़ीद दस मिनट के लिए रख दूँगी एक साइड पे। तो ये देखिए अभी मैं गूंद रही हूँ तो मुझे अभी भी थोड़ा सा पतला लग रहा है, तो मैंने थोड़ा सा आटा और डाल दिया था। तो अभी ऑयल डाल के अब मैं इसे मिक्स कर दूँगी और दोबारा से एक बार फिर से गूंद लूँगी और इसे मैं एक साइड पर रख दूँगी दस मिनट के लिए। तो दस मिनट के बाद फिर हम इसमें बनाएंगे पूरियाँ। तो पूरियाँ बनाने के लिए हम क्या करेंगे, छोटे छोटे से पेड़े लेंगे, हम बहुत बड़े पेड़े नहीं लेंगे। ये बहुत ही मज़ेदार सी पूरियाँ हैं, नाश्ते के टाइम पे आप बनाइएगा। इससे ये हेल्दी भी बहुत हैं क्योंकि इसमें हमने सूजी भी डाली हुई है जो कि बहुत अच्छी होती है सेहत के लिए। तो ये देखें जी, ये रहा आटा दस मिनट के बाद। अब इसमें से मैं आपको बताती हूँ कि कितना सा आपने पेड़ा लेना है, बिल्कुल इतना सा लेना है, छोटे साइज़ का।
अब पेड़ा लेके इसे मैं छोटा सा पेड़ा बना लूँगी और उसके बाद फिर मैं थोड़ा सा ऑयल लगाऊंगी। मैं पेड़े पे भी लगा दूँगी और बेलन पे भी लगा दूँगी ताकि ये चिपके नहीं, इसे चिपकना नहीं चाहिए, इसलिए मैं नीचे सरफेस पे भी थोड़ा सा ऑयल लगा दूँगी और इस तरह मैं बेलन पे भी लगा दूँगी और इसे मैं बेल लूँगी। ये बहुत बड़े साइज़ की नहीं बनानी, हमने छोटे साइज़ की बनानी है। तो ये देखें इस तरह से ऑयल मेरे हाथों पे भी लगा हुआ है और मैंने ऑयल लगा दिया है बेलन पे भी। अब मैं इसे थोड़ा सा बेल लेती हूँ। आपने मैदा या आटा लगा के नहीं बेलनी, आपने इसी तरह ऑयल लगा के बेलनी है। ये चिपकेंगी नहीं, ये थोड़ा सा बस ऑयल और लगा ले अगर आपको लग रहा है कि चिपक रही हैं तो। ये देखिए इतने से साइज़ की आपने पूरियाँ बना लेनी हैं। तो अब इसके बाद हम इसे करेंगे फ्राई। तो मैंने पैन में ऑयल डाल के रखा है। ऑयल को जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए उसके बाद पूरियाँ बनानी है। तो ये एक रेडी है, तो चलिए इसे फ्राई करते हैं। तो ऑयल अच्छी तरह से गर्म है, अब इसमें मैं पूरी डाल रही हूँ। ये मैंने डाल दिया। अच्छा, अब यहाँ पे आपने क्या करना है, यहाँ पे स्पून की साइड से एक हल्का हल्का इस तरह से प्रेस करेंगे तो ये क्या होगा, पूरी फूलती जाएगी। तो ये देखिए पूरी फूल रही है, बिल्कुल ही हल्के हाथ से आपने प्रेस करना है, उसके बाद फिर इसे पलट देना। अब दूसरी साइड से भी हल्का हल्का हम प्रेस करेंगे, ऑयल गर्म होगा और पूरियाँ जब फूल जाती हैं तो इसका मतलब यही होता है कि वो अच्छे से कुक हो गई हैं। तो इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बस कुछ सेकंड का ही काम होता है, 10 से 20 सेकंड एक साइड के, 10 से 20 सेकंड ही दूसरी साइड के। तो ये देखिए जी पूरी रेडी हो गई है और कितनी अच्छे से फूल गई है। मैं इसी तरह सारी पूरियाँ जो है वो फ्राई कर लूँगी और उसके बाद फिर मैं दिखाती हूँ आपको। ये देखिए मैंने पूरियाँ सारी फ्राई कर ली हैं और ये कितनी सॉफ्ट बनी हैं और ये कैसी फूली हुई भी बनी है। अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि ये आप पक भी चुकी हैं। तो ये देखिए मैं तोड़ के दिखा रही हूँ आपको। तो ये देखिए ये बिल्कुल भी नहीं कच्ची हैं, फूल गई हैं, तो इसका मतलब है ये पक चुकी हैं। और अगर आपको लगे कि ये नहीं फूली तो फिर भी आपने ज़्यादा टाइम के लिए फ्राई नहीं करनी, क्योंकि ज़्यादा टाइम के लिए फ्राई करेंगे तो वो क्रिस्पी हो जाती हैं, जो कि खाने में अच्छी नहीं लगती, इसलिए इन्हें क्रिस्पी नहीं होने देना। तो इसके साथ ही हम फिर मिलेंगे एक और नई मज़ेदार रेसिपी में। अल्लाह हाफिज़।